दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में Internet Data बहुत jaldi khatam ho jata hai और आप चाहते हैं कि आपका इंटरनेट का डाटा पूरे दिन चले, तो इस वीडियो में जो मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूं, जो आपको तरीका बताने वाला हूं, आप उसे सही तरीके से फॉलो कीजिए। आपके मोबाइल में भी आपका Internet Data पूरा दिन काम करेगा। लेकिन जो तरीका और जो सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ, आप उसे सही तरीके से ही अपने मोबाइल में अप्लाई कीजिए, जब भी आपके मोबाइल में Internet Data पूरा दिन चलेगा। तो दोस्तों, होता क्या है, आप अपने मोबाइल में वन जी या फिर डेढ़ जी वाला रिचार्ज करा लेते हैं और आप सोचते हैं कि हमारे मोबाइल में तो Internet Data पूरा दिन चलेगा। तो दोस्तों, ऐसे आपके मोबाइल में पूरा दिन इंटरनेट नहीं चलेगा। आपको करनी होगी अपने मोबाइल में कुछ सेटिंग, जिसके बाद आप अपने मोबाइल में ज़्यादा इंटरनेट का यूज़ कर सकते हैं वन जीबी या फिर डेढ़ जीबी में। तो इसके लिए आपको कौन कौन सी सेटिंग को अपने मोबाइल में अप्लाई करना पड़ेगा, इस वीडियो में जो मैं आपको तरीका बताऊंगा ध्यान से समझिए। इसके बाद आपको कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको लाइक करें और इसी तरीके की टिप्स और ट्रिक अगर आप रोजाना प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे YouTube channel Vishal online classes को सब्सक्राइब करके इसी तरीके की टिप्स और ट्रिक रोजाना प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं मोबाइल के Internet Data को कैसे पूरा दिन यूज किया जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं कि आप कौन सी ऐसी एप्लीकेशन का यूज करते हैं, आपको सबसे पहले उसकी सेटिंग करनी होती है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम जाएंगे अपने मोबाइल की सेटिंग में और मैं अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ। मोबाइल की सेटिंग को ओपन करने के बाद अब हमें यहाँ पर आना है ऐप्स वाले ऑप्शन में। तो यहाँ पर आपके मोबाइल में भी आपको ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आपको ऐप्स वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। ऐप्स वाले ऑप्शन में आने के बाद अब हमें यहाँ पर आना होगा मैनेज ऐप्स वाले ऑप्शन में। तो हम क्या करेंगे, हम मैनेज ऐप्स वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे और इसके बाद आपके सामने सभी एप्लीकेशन ओपन हो जाएंगी। अब दोस्तों होता क्या है, आपके मोबाइल में कुछ ऐसी एप्लीकेशन भी होती हैं जो बैकग्राउंड में रन करती हैं। तो आपको क्या करना है, आपको उन सभी एप्लीकेशन को बैकग्राउंड से हटाना है, यानी कि वो एप्लीकेशन आपके मोबाइल में बैकग्राउंड में रन ना करे। तो इसके लिए आप क्या कीजिए, आपकी जो भी एप्लीकेशन आप चाहते हैं, मतलब आप यूज नहीं करते हैं और आपके लिए बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, वैसे तो आप उस एप्लीकेशन को रिमूव कर दीजिए, लेकिन अगर आप उसे रखना चाहते हैं तो आप क्या करिए, आप जाइए उस एप्लीकेशन के ऊपर। जैसे कि यहाँ पर हमारे पास कोई एक एप्लीकेशन को मैं ओपन कर लेता हूँ। तो सबसे पहले आपको उस एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा स्टोरेज, डाटा यूजेज और बैटरी। तो आपको क्या करना है, किस तरीके से आपको ऐप परमिशन को रिमूव करना है, यानी कि आपको बैकग्राउंड में चलने वाले डाटा को बंद करना है। तो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा डाटा यूजेज। तो आपको क्या करना है, डाटा यूजेज पर आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे जाना है और आपको मिल जाएगा बैकग्राउंड डाटा। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं, वैसे तो कैलकुलेटर एप्लीकेशन का हमारा कोई काम नहीं होता है, लेकिन फिर भी ये बैकग्राउंड में हमारा खा रही है लगभग दो सौ इक्यावन के बी, जो कि काफी होता है अगर आप वन जीबी वाला रिचार्ज कराते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको बैकग्राउंड डाटा को यहाँ से ऑफ कर देना है और इसके बाद आप देखेंगे आपके मोबाइल में जो ये बैकग्राउंड में रन करती है वो बैकग्राउंड में रन करना बंद कर देगी। इसके बाद आपका इंटरनेट का डाटा बचता रहेगा इस एप्लीकेशन से। तो इसी तरीके की आपके मोबाइल में जितनी भी एप्लीकेशन है तो आपको इन सभी एप्लीकेशन में जाके इनके बैकग्राउंड डाटा को ऑफ कर देना है। अगर आपकी समझ में नहीं आया हो तो आप वीडियो को दोबारा से देख लीजिए। तो यहाँ पर आपको ये सेटिंग कर लेनी है अपने सभी एप्लीकेशन में। अब दोस्तों आप जिन एप्लीकेशन का काफी यूज करते हैं, जैसे कि हम यूट्यूब का काफी इस्तेमाल करते हैं, तो सबसे पहले हम खोलेंगे यूट्यूब एप्लीकेशन को।
तो अगर आप YouTube का काफ़ी इस्तेमाल करते हैं तो आपको अपने YouTube application में भी सेटिंग करनी होगी, जिसके बाद आपके मोबाइल में आपका जो डाटा है बहुत ही ज़्यादा चलेगा। तो YouTube में आपके सामने आपका जो नाम का लोगो होता है वो आता है, आपको इस पर एक बार क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का, तो आपको क्या करना है, आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। सेटिंग्स वाले ऑप्शन में आने के बाद अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर जनरल का ऑप्शन मिलेगा और इसके नीचे आपको मिलेगा ऑटो प्ले का ऑप्शन। तो आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको ऑटो प्ले वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप क्या करिएगा, यहाँ पर अगर आपके मोबाइल में यहाँ पर ऑटो प्ले चल रहा है, मतलब जैसे कि कोई यूट्यूब पर वीडियो चलती है वो ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाती है, तो अगर ये इस तरीके से ऑन है तो आपको इस तरीके से इसको ऑफ कर देना है। इसके बाद जो आपकी स्क्रीन पर ऑटोमेटिक वीडियो स्टार्ट हो जाती है वो स्टार्ट नहीं होगी। कभी कभी होता क्या है, आप अपने मोबाइल के डाटा को ऑन करके और यूट्यूब को ऑन करके चले जाते हैं, इसके बाद आपके मोबाइल में जो वीडियो होती है वो ऑटोमेटिक चलने लगती है। तो अगर आप इसको बंद कर देंगे तो आपके मोबाइल में ऑटो वीडियो प्ले नहीं होगी। तो इस ऑप्शन को सबसे पहले आपको बंद कर देना है। इसके बाद हम इसको दोबारा से बैक करते हैं। अब ऑटो प्ले के ऊपर हमें एक डाटा सेविंग का ऑप्शन मिल रहा है, हम इस पर क्लिक करेंगे। और इसके बाद दोस्तों डाटा सेविंग को समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो यहाँ पर अगर आपने डाटा सेविंग मोड को ऑन कर दिया है तो यहाँ पर ये सभी सेटिंग ऑन हो जाती है। अगर आप चाहते हैं आपका इंटरनेट डाटा पूरा दिन चले तो आप डाटा सेविंग मोड को ऑन कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक चीज का ध्यान रखना है, तो यहाँ पर आपके सामने नीचे जो रिड्यूस वीडियो क्वालिटी लिखा हुआ है, आपको क्या करना है, रिड्यूस वीडियो क्वालिटी को बंद कर देना है यहाँ से। अगर आप इसको ऑन रखेंगे तो होगा क्या, आपकी जो वीडियो की क्वालिटी है वो और बेहतर होगी और इसके बाद आपका नेट का डाटा काफी इस्तेमाल हो जाता है। तो आप इसको बंद कर सकते हैं। और यहाँ पर आप क्या करना है, आपको यहाँ पर इस सेटिंग को आप ऑन कर सकते हैं। इसके बाद हम बैक आते हैं। अब इसके बाद चौथे नंबर पर हमें मिलेगा वीडियो क्वालिटी प्रेफरेंस। तो हम क्या करेंगे, इस पर एक बार क्लिक करेंगे और दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपके सामने जैसे कि एक ऑप्शन आएगा video quality on mobile network. अगर आप मोबाइल डाटा से यूट्यूब वीडियो देख रहे हैं, अगर आपने हायर पिक्चर क्वालिटी को सिलेक्ट कर रखा है तो आपके मोबाइल का डाटा जो है वो एक घंटे में खत्म हो जाएगा अगर वन जीबी है। अगर आप इसको कर देते हैं ऑटो रिकमेंडेड तो यहाँ पर दोस्तों होगा क्या, आपकी जो वीडियो क्वालिटी है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी, लेकिन हाँ जो आपका इंटरनेट डाटा है वो बहुत ज्यादा चलेगा। तो यहाँ पर मैं हमेशा इसको ऑटो रखता हूँ, तो आप इसको ऑटो रिकमेंड रख सकते हैं और इसको यही रखिए। तो इसके बाद आप देखेंगे आपका इंटरनेट डाटा काफी चलेगा। और यहाँ पर नीचे आ रहा है वीडियो क्वालिटी ऑन वाईफाई, तो इसको तो आप रहने दीजिए क्योंकि ये तो वाईफाई वाला ऑप्शन है, इससे हमारा कोई मतलब नहीं है। हम क्या करेंगे, अब हम आएंगे बैक और बैक आने के बाद यहाँ पर आपके सामने नीचे आएगा डाउनलोड्स। तो हम क्या करेंगे, डाउनलोड्स पर एक, एक बार क्लिक करेंगे और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर डाउनलोड ओवर वाईफाई ओनली है तो इसको आप इस तरीके से ऑन रख सकते हैं। लेकिन जो यहाँ पर रिकमेंड डाउनलोड है इसको आपको ऑफ कर देना है, क्योंकि होता क्या है कभी कभी कुछ कुछ जो वीडियो होती है हमारे मोबाइल में ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाती है, तो इस ऑप्शन को आप बंद कर दीजिए। तो अगर आप अपने यूट्यूब एप्लीकेशन में इन सभी सेटिंग को ऑफ कर देंगे तो आपके मोबाइल में आपका मोबाइल डाटा बहुत ज़्यादा चलेगा। तो एक बार आप इसको जरूर ट्राई करें। तो इन सभी सेटिंग को करने के बाद अब आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना क्या आपके इंटरनेट का डाटा अब भी जल्दी खत्म हो रहा है। अगर आपके इंटरनेट का डाटा अब भी जल्दी खत्म हो रहा है तो इसके लिए मैं आपके लिए एक बहुत ही मस्त वीडियो लेके आने वाला हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.